तो चलिए स्वागत है its chhattisgarh यूट्यूब चैनल की और एक नए वीडियो पे। मैं हूं आप लोगों का होस्ट तेन सिंह मरकाम। जी Chhattisgarh सरकार ने Chhattisgarh किसानों के लिए जो 0% ब्याज ऋण योजना की जो शुरुआत है किया था, तो मतलब ना आज से स्टार्ट हो गया है। आप लोगों को जाके अपनी नज़दीकी सहकारी साख समिति या फिर धान उपार्जन केंद्र से जो भी आप लोगों का नज़दीकी कार्यालय होता है तो वहीं पर जाके आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। 0% जो ब्याज है जो सरकार की ओर से दिया जा रहा है Chhattisgarh किसानों के लिए, तो उसका आप लाभ उठा सकते हैं। तो पूरी जानकारी बताएंगे भाई इस वीडियो में कि क्या प्रोसीजर रहेगा, कौन कौन सा आपको डॉक्यूमेंट लेके जाना रहेगा और आपको फॉर्म किस तरह से अप्लाई करना है, सारे चीज़ का पूरी जानकारी इस वीडियो पर मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा दीजिए। ऐसे latest up to date Chhattisgarh और Chhattisgarh किसानों से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट मैं हमेशा इस चैनल के माध्यम से आप लोग तक पहुंचाते रहता हूं। तो अपना सपोर्ट और प्यार इस चैनल के साथ बने रखिए। आप लोगों के लिए फॉर्म भी लेकर आया हूँ, आप लोग देख सकते हैं मेरे पास है फॉर्म। इस फॉर्म को कैसे फिलअप करना है स्टेप टू स्टेप सारी जानकारी मैं आप लोगों को बताऊँगा। इसमें कितना फ़ोटो लगने वाला है और ये फॉर्म आपको कहाँ लेके जमा करना है, सारे चीज़ इन्फॉर्मेशन इस वीडियो पे हम क्लियर करने वाले हैं। और ये भी बताएंगे कि नए किसान भाई लोगों के लिए क्या प्रोसेस रहेगा और जो रेगुलर जो किसान है, पुराने जो किसान हैं तो उनके लिए क्या प्रोसीजर रहेगा, क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, कितना फोटो लगेगा, ये सारे चीज़ें पूरा वीडियो में क्लियर मैं आप लोगों के साथ कर रहा हूँ, शेयर कर रहा हूँ जानकारी। तो वीडियो पर बने रहिएगा आप लोग।
2021 में फॉर्म अप्लाई करने के लिए 0% ब्याज का लाभ लेने के लिए आप लोगों को कौन कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत होगा। तो सबसे पहले देखिए आप लोग आधार कार्ड लगेगा, ठीक है, आधार कार्ड का एक जेरोक्स कॉपी ले लीजिएगा। उसके बाद Kisan credit card लगेगा, फिर धान पंजीयन पत्र जैसे कि आपको शुरू में मिला था धान बेचने के वक्त, उसके बाद धान बिक्री रसीद जिसको आपने आपको दिया गया है रसीद जो आप धान बेचे थे उसका। उसके बाद आपका बैंक का पासबुक जो आपने अपना Kisan credit card के साथ लिंक किया हुआ है तो उससे बैंक का पासबुक लगेगा, ठीक है ना, उसका एक फ़ोटो कॉपी ले लीजिए। फिर आपका पट्टा, पट्टा का एक फ़ोटो कॉपी लगेगा। उसके बाद दो पासपोर्ट साइज का आपका फ़ोटो लगने वाला है, ठीक है। उसके बाद NCL Form लगेगा, वचन पत्र लगेगा और एक ऋण वितरण आवेदन लगेगा, ठीक है ना। तो नए किसान के लिए नकल लगेगा और खसरा लगेगा, बाकी ऊपर का सारे डॉक्यूमेंट भी लगेंगे, सेम रहेंगे। नए किसान के लिए बस दो ही चीज़ एक्स्ट्रा लगने वाला है, नकल और खसरा। तो चलिए ये जो सारे डॉक्यूमेंट अगर आपने फ़ोटोकॉपी कर लिए हैं तो आप लोगों को चलिए आपको बताते हैं कि फॉर्म आपको कैसे फिलअप करना है। तो सबसे पहले हम वचन पत्र फॉर्म भरेंगे, उसके बाद NCL Form भरेंगे। और मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा जो ऋण वितरण का जो आवेदक आवेदन है ये वाला, ठीक है, ये आपको भरने की ज़रूरत नहीं है। जो अधिकारी कर्मचारी रहते हैं तो वही लोग का काम है, आप लोगों का काम नहीं है, ठीक है। आप ये दो काम कर सकते हैं। सबसे पहले देखिए वचन पत्र भरते हैं। आप अपना किसान का नाम लिखेंगे, मैं फलाना फलाना, ठीक है। उसके बाद आपका फादर का नाम, पिताजी के नाम उस साइड लिख देंगे। उसके बाद आप अपना जाति लिखिएगा, उसके बाद निवासी, आपका ग्राम कौन सा है, उसके बाद पोस्ट ऑफिस कहाँ है आपका, फिर आपका विकासखंड लिखिएगा, फिर अपना जिला लिखिएगा, ठीक है ना। उसके बाद जो आपका सहकारी केंद्र है, ठीक है, यहाँ पर वैसे आप लिखिए। उसके बाद आपका पंजीयन क्रमांक यहाँ लिखिए, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर आपका आता है मैं आपकी संस्था से कृषि कार्य हेतु ऋण, ठीक है, ये आप यहाँ लिख सकते हैं, मैं आपकी संस्था से कृषि कार्य हेतु ऋण लेने के उद्देश्य से अल्पकालीन, मध्यकालीन, दीर्घकालीन ऋण लेना चाहता हूँ। बाकी आप सब लोगों को तो मालूम है कि 0% ब्याज फिलहाल चल रहा है। तो यहाँ पर आप गवाह का, दो गवाह का उनका दस्तखत लगेगा, उनका बायोडाटा, ग्राम पंचायत कहाँ कहाँ के हैं, दो गवाह लगेगा। उसके बाद पर आप हस्ताक्षर कर दीजिए और नीचे जो उनका काम रहेगा, ठीक है, ऑफिस वाले का काम। उसके बाद चलिए हम आप लोगों को बताते हैं NCL form. NCL form क्यों ज़रूरी है कि जब तक आप अपना NCL form fill up नहीं करेंगे तब तक आपका जो Loan है वो स्वीकृत नहीं होगा। यानी कि Loan लेने के लिए सबसे पहले आपको एनसीएल की स्वीकृति करानी होगी, ठीक है ना भाई, तब जाके आप लोगों का जो Loan है आपको मिल सकेगा। तो सबसे पहले जानते हैं एनसीएल का फॉर्म आपको कैसे भरना है। जैसे कि आप लोग देख रहे हैं प्राथमिक शाखा सहकारी संस्था मर्यादित, जहाँ से आपका धान उपार्जन केंद्र है, जहाँ से आप लोग लेन देन करते हैं, ठीक है ना, तो वहीं का नाम लिखना है। उसके बाद पंजीयन क्रमांक लिखना है और आवेदक का यहाँ पर आप अपना एक पासपोर्ट फोटो कलर वाला चिपका देंगे। फिर शाखा कौन सा है आपका, ठीक है ना, आपका जो नज़दीकी केंद्र है जहाँ से आप लेन देन करते हैं वही यहाँ भी आएगा, ठीक है ना, तो वहाँ अपना शाखा आप लिख सकते हैं। उसके बाद आप अपना आवेदक का नाम लिखिए, आयु लिखिए उधर, ठीक है, एंड इसके बाद पिता का नाम, उसके बाद जाति, उसके बाद ग्राम का नाम, पोस्ट ऑफिस, विकासखंड, तहसील, जिला, राज्य, फिर आपका एक मोबाइल नंबर दे दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आधार कार्ड का नंबर, फिर उसके बाद आपका अपना पासबुक का नंबर इधर, ठीक। उसके बाद आपका संबंधित बैंक शाखा का नाम, जहाँ से आपका मतलब जो बैंक दिए हैं आप लोग तो उस पासबुक का, तो वहाँ का नाम दीजिएगा कौन सा बैंक का है। फिर सदस्य पंजी अनुक्रमांक, ये आपके मिलेंगे पंजीयन में, ठीक है। उसके बाद राजस्व विभाग द्वारा जारी भू अधिकार पुस्तिका क्रमांक, आपका पट्टा का क्रमांक सब पे रहता है, ठीक है। उसके बाद दिनांक लिखिए। उसके बाद धारित भूमि का रकबा हेक्टेयर में कितना आपका मतलब रकबा है हेक्टेयर में तो लिखिएगा। आपको पंजीयन जो आप लोग किए हो ना तो उस पर हेक्टेयर रकबा का भी लिख दिया है, तो उसको आपको इधर इंटर करना है। उसके बाद आप सिंचित भूमि का रकबा कितना है लिखिए, वो भी आपको आपका पंजीयन वाला कार्ड पे ही आप लोग को मिल जाएगा, कितना भूमि रकबा है, कितना सिंचित है, कितना असिंचित है, सारी चीज़ें, ठीक है। बंजर भूमि का रकबा है तो यहाँ पर लिखिए, जैसे जैसे आपका पंजीयन में लिखा हुआ है वही आपको डालना है यहाँ, बहुत ही सिंपल है, ठीक है। सिंचित भूमि में सिंचाई का साधन क्या है अभी फ़िलहाल, ठीक है, उस चीज़ को आप भरना चाहते हैं तो भर सकते हैं, या फिर अगर आप इन चीज़ों जो चीज़ आपको समझ में नहीं आता उसको कोरा भी छोड़ दीजिएगा। और जो मतलब वो कर्मचारी लोग जो रहते हैं वही आपका जो कार्ड वार्ड जो देंगे सारे डॉक्यूमेंट, तो इसके हिसाब से वो फॉर्म फिलअप कर लेंगे। सारे डॉक्यूमेंट जब आप देंगे तो उस हिसाब से आपका फॉर्म इधर से फिलअप हो जाएगा। तो आप लोग यहाँ पर मतलब अपने से खुद मत भरिए, जो चीज़ आपको समझ में आता है वो चीज़ भरिए। मैंने तो सारी चीज़ें आप लोग को बता दी कि किस तरह से आपको फॉर्म अप्लाई करना है, कहाँ कौन सा रखना है। उसके बाद फसल चक्र है, उसके बाद रबी है कि खरीफ है, तो यहाँ पर आप लोग को बताइएगा उनको, ठीक है। अभी खरीफ है चलने वाला है तो खरीफ ही लिखिए, अगर आप रबी के लिए करना चाहते हैं तो रबी भी लिख सकती हैं।
ठीक है ना। ये सारी चीज़ फॉर्म आपका कंप्लीट हो जाएगा, दिनांक भरिएगा, आवेदक का हस्ताक्षर भरिए, ये सारे जब आप लोग का फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा तो आप अपने जो शाखा समिति केंद्र है, ठीक है ना, जहाँ धान उपार्जन केंद्र भी हम बोल सकते हैं, तो वहाँ जाके आप लोग को सारे डॉक्यूमेंट को आपको जमा कर देना है। ये फॉर्म को जब आप पलटेंगे इस फॉर्म को, तो संस्था कार्यालय हेतु उपयोग है, इधर आपको कुछ नहीं लिखना है, जो वहीं का जो संस्था वाले हैं वही उनको लिखने का है, ठीक है। सारे मुहर वोहर सब सारी चीज़ें कंप्लीट होंगे। जब आप लोगों का इस तरह से जो ये एनसीएल का जो फॉर्म कंप्लीट होगा, तो एनसीएल के फॉर्म कंप्लीट होने के बाद आप लोगों को आपको ऋण वितरक आवेदन भी भरना होगा, जो कि आपको भरना नहीं है। मैंने पहले भी आप लोगों को बता दी है, जो वहीं का जो अधिकारी है, कर्मचारी हैं, जो आप लोगों का फॉर्म सबमिट कर रही हैं, तो उन्हीं लोगों का काम रहता है। बस दो चार जगह आप लोगों को सिग्नेचर करना रहेगा और अपना ये जो सारे चीज़ें जो ऊपर से दिख रहे हैं ना आप लोग, आधार कार्ड, Kisan credit card, पंजीयन पत्र, धान बिक्री रसीद, बैंक खाता पासबुक, पट्टा, फिर दो पासपोर्ट साइज, फिर एनसीएल, ये सारी चीज़ को आपको लेके वहाँ पे तैयार रखना है। आप लोग को वहाँ दिखाना पड़ता है। जब ये सारी चीज़ आपको दिखाएंगे तो उस हिसाब से अगला जो नेक्स्ट ऋण वितरण जो आवेदन है उस हिसाब से आपका फॉर्म भरा जाएगा। आपका पंजीयन पत्र में जितना रकबा सिंचित असिंचित धान मक्का का जितना का रकबा इंटर किया गया है पटवारी द्वारा, तो उसके आधार पर ही इस बार आपको ऋण दिया जा रहा है। बताइएगा अपना विचार नीचे कमेंट बॉक्स पर जरूर से रखिए और कौन कौन सा डाउट है नीचे कमेंट जरूर से कीजिएगा। हम नेक्स्ट वीडियो में इससे जुड़ी और भी लेटेस्ट अपडेट लेके आते रहेंगे। वैसे तो Chhattisgarh और Chhattisgarh किसानों से जुड़ी तमाम बड़ी खबर हम इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाते रहते हैं।
तो चलिए भाई लोग, आज के इस वीडियो पे मैंने आप लोगों को बताया Chhattisgarh सरकार द्वारा चलाए जा रहे Chhattisgarh किसानों के लिए 0% ब्याज मुक्त लेने के लिए जो फॉर्म अप्लाई करते हैं, किस तरह से आपको फॉर्म अप्लाई करना है, इसका क्या प्रोसेस रहेगा, इस, इससे संबंध में जो जानकारियाँ सामने निकल कर आ रही थी, सारी जानकारी मैंने इस वीडियो पे आप लोगों के साथ शेयर की। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर से कीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर से दबा के रखिए। लेटेस्ट ऐसी अपडेट हम इस चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुँचाते रहेंगे। तो मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्कार।